हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number twelve for class six science subject की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए थर्टीन अगस्त 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों उसमें हम भोजन के घटक अध्याय से वसा के बारे में पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, वसा जो है वो हमारे भोजन का एक महत्वपूर्ण भाग है। यह कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा ऊर्जा प्रदान करता है। तो लास्ट worksheet में हमने पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के बारे में। हमने पढ़ा कार्बोहाइड्रेट कैसा है, कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा प्रदान करने वाला पोषक तत्व है। और कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा ऊर्जा कौन देता है, वो हमें वसा देता है। ठीक है, हमारे शरीर में बची हुई या अतिरिक्त ऊर्जा वसा के रूप में जमा हो जाती है। यानी जब हम वसा जो है, वसा वो संचित फॉर्म में होती है, संग्रहित फॉर्म में होती है, ठीक है, तो बची हुई जो ऊर्जा होती है, बची हुई ऊर्जा वो किस फॉर्म में जमा हो जाती है, हमारे शरीर में वसा के फॉर्म में जमा हो जाती है। वसा हमारे शरीर में जमा होता रहता है। कुछ जीव जैसे भालू, गिलहरी जब सुप्तावस्था में चले जाते हैं तो क्या होता है, इंसान भी अपने शरीर में वसा जमा करते हैं जो इनके शरीर में एक बड़ी ऊर्जा का स्रोत के रूप में होता है, जिसके द्वारा ये लंबे समय तक खाए पिए बिना रह सकते हैं। तो भालू गिलहरी क्या होता है कि कुछ जो महीने होते हैं उनमें वो जो है सुप्त अवस्था में चले जाते हैं, यानी वो बहुत लंबे समय के लिए क्या होते हैं, सो जाते हैं और तब वो अपनी जो स्टोर्ड वसा होती है उसका प्रयोग करते हैं। और इंसान भी क्या है, अपने शरीर में वसा जमा करते हैं और ये एक बहुत बड़ा स्रोत है ऊर्जा का। जैसे अगर हम कई दिन तक खाना नहीं खाते हैं तो हमारे शरीर में जो जमा हुई वसा है उसका प्रयोग हम करते हैं शरीर को ऊर्जा देने के लिए। ठीक है, हमारा शरीर हमारी जमा हुई वसा को कार्बोहाइड्रेट में बदलता रहता है और उससे ऊर्जा फिर लगातार लेता रहता है। और यही कारण होता है कि जो जीव होते हैं वो एक लंबे समय तक क्या है, खाए पिए बिना रह सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे जंतु वसा के स्रोत दिए गए हैं और पादप वसा के स्रोत हैं, यानी कौन कौन सी ऐसी वसा है जो हमें जंतुओं से मिलती है और कौन सी है जो हमें पादप यानी पेड़ पौधों से मिलती है। तो कॉड लीवर ऑयल ये हमें जंतुओं से मिलती है, मक्खन है, घी है, पनीर, दूध एवं मांस से वसा प्राप्त होती है। तो ये कौन से स्रोत हो गए, ये जंतु वसा के स्रोत हो गए। और अगर पेड़ पौधों से मिलने वाली वसा की बात करें तो बच्चों मूंगफली से हमें वसा मिलती है, सोयाबीन है, सूरजमुखी, तिल, नारियल, जैतून और वनस्पति का तेल, इन सबसे हमें जो वसा है वो मिलती है। ये आपको यहाँ पे चित्र के द्वारा भी समझाया गया है। ठीक है, आप देखिए वसा की उपस्थिति को सामान्य परीक्षण द्वारा जांचा जा सकता है। तो वसा की जांच हम कैसे कर सकते हैं?
उसके लिए दिया गया है। क्रियाकलाप है, खाने में चीज़ों की वसा की उपस्थिति का परीक्षण हमें करना है। हम क्या करेंगे, थोड़ा तेल लेंगे और उसे कागज़ पर रगड़ देंगे। अब आप भी देखते हो कि अगर तेल को कागज़ के ऊपर रगड़ देंगे तो वो तैलीय हो जाएगा और उसमें से थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला आर पार दिखाई देने लगता है। तो जिन भी पदार्थों से धुंधला धुंधला ऐसे आर पार जो है पूरा तो आर पार दिखाई नहीं देगा, तो धुंधला दिखाई देता है, उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम पारभासी कहते हैं। तो हम कागज़ के आर पार नहीं देख सकते, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा, वो पारभासी हो जाएगा कागज़। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि उसके अंदर क्या था, उसके अंदर वसा थी। क्लियर। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये दिखाया गया है आपको खराब वसा, यानी जो जंक फूड होता है, पास्ता, बर्गर, ये सब जो है, ये सब किसके स्रोत हैं, ये सब खराब वसा के स्रोत हैं। हमारी बॉडी के लिए ये अच्छे नहीं होते। और ये किसके स्रोत हैं बच्चों, अच्छी वसा के, जो प्राकृतिक भोजन होता है, जैसे कि सोयाबीन है, ठीक है, और मक्खन है, वो अच्छी वसा के स्रोत होते हैं जो प्राकृतिक भोजन होता है। अब यहाँ पर आपको छह प्रश्न दिए गए हैं, बहुत ही आसान से प्रश्न हैं, तो आइए बेटा करते हैं। पहला प्रश्न है, जब किसी खाद्य पदार्थ से लिपटा कागज़ चिकना और पारभासी हो जाता है तो इसका मतलब है कि भोजन में शामिल है, क्या शामिल है, चीनी, प्रोटीन, वसा या आयरन। तो बच्चों भोजन में क्या शामिल है, भोजन में शामिल है वसा, तो सी जो है इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सेकंड क्वेश्चन है, थोड़ा जूम करके करेंगे बेटा ताकि आपको जो है आसानी से दिख जाएगा। सही मेल करें, तो देखिए सेम के अंदर क्या होता है, सेम के अंदर होता है प्रोटीन, तो मक्खन के अंदर क्या हो जाएगा, मक्खन के अंदर हो जाएगा वसा, ठीक है, मक्खन के अंदर क्या होता है, मक्खन के अंदर है वसा। उसके बाद देखिए नंबर थ्री, जानवरों तथा पौधों से प्राप्त होने वाली खाद्य वसा के स्रोत के नाम बताइए। तो आपको जानवरों और पौधों से प्राप्त होने वाली वसा के स्रोत के नाम बताने हैं। देखिए हमने अभी जो है यहाँ पे किया था, ये देखिए, तो आप ऐसे ही आंसर लिख देंगे। जंतु वसा के स्रोत, उसमें ये वाले एग्जाम्पल लिख दीजिए, और पादप वसा के स्रोत, उसमें ये वाले उदाहरण जो है सारे लिख दीजिए। क्लियर है? तो ये आपका कंप्लीट ये वाला क्वेश्चन जो है आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, ये पूरा लिखना है आपको, ये सारा स्रोत तो लिखना ही है ना, तो ये कंप्लीट लिखना है। अब देखिए प्रश्न चार है, अच्छे और बुरे वसा वाले भोजन का एक एक उदाहरण बताइए। तो अच्छे वसा और बुरे वसा का उदाहरण, तो देखिए ये लिखना है आपने, खराब वसा जंक फूड, अच्छा वसा प्राकृतिक भोजन, ऐसे ही लिख दीजिए, ठीक है, डैश लगा के, खराब वसा जंक फूड, अच्छा वसा प्राकृतिक भोजन। नेक्स्ट देखिए नंबर पाँच, वसा हमें कार्बोहाइड्रेट से अधिक ऊर्जा देता है, सही है या गलत है? तो बेटा वसा जो है हमें कार्बोहाइड्रेट से अधिक ऊर्जा देता है, ये बिल्कुल सही, सही है, ठीक है। तो आप किस पे निशान लगाएंगे, ये सही पर निशान लगा देंगे।
नेक्स्ट देखिए, प्रश्न छः है, क्या आप उन जानवरों के नाम बता सकते हैं जो वसा को अपने शरीर में जमा करके रखते हैं? तो हमने अभी ऊपर पढ़ा कि जो कौन से जानवर हैं, जानवर जैसे कि भालू और गिलहरी। तो ये दो जानवर हैं जो कि अपने शरीर में जब सुप्तावस्था में जाते हैं तो इनके शरीर की जो वसा है उसका वो प्रयोग करते हैं। तो इस आंसर में आप क्या लिख देंगे बच्चों, इसमें आप लिख देंगे भालू, ठीक है, और गिलहरी। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। साथ साथ आपको याद भी हो गए होंगे, कोशिश किया कीजिए कि केवल लिखना ही नहीं है, आपको साथ साथ लर्न भी करना है। सो ये थी आपकी आज की worksheet science की। अगर आप सभी बच्चों को वीडियो अच्छी लगी तो नीचे रेड बटन प्रेस कर वीडियो को जो है नीचे लाइक भी कर दीजिए और रेड बटन प्रेस कर उसको सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और साथ में फिर बेल आएगी उसको भी प्रेस कर दो ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन वो मिल जाए। So thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.